1985 में एक 500 ग्राम्स पैक ऑफ बटर की कीमत 6.5 रुपीस हुआ करती थी। आज उसी पैकेट की कीमत 250 रुपीस है। ये 3700% से भी ज़्यादा है। और जब शोले मूवी अगस्त 1975 में रिलीज़ हुई थी, उस वक्त इसके टिकट की कीमत मुंबई में साढ़े तीन और दिल्ली में साढ़े पाँच रुपये थी। आज आपको एक मूवी टिकट के लिए आराम से पाँच सौ रुपये पे करना पड़ सकता है, मतलब 11,000% से भी ज़्यादा। प्राइजेस में इस हाइक को इन्फ्लेशन कहते हैं। इन प्राइस हाइक्स की वजह से इवेंचुअली वैल्यू ऑफ मनी गिर रही है, जिसके कारण हमें सेम चीज़ों को खरीदने के लिए अब ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़ते हैं। हेलो, ET Money Hindi में आपका स्वागत है। आज के इस video में हम ये discuss करने जा रहे हैं कि किस तरह आपकी investments inflation से better return दे सकती हैं। हम सीखेंगे कि जब आप investment planning करते हैं तो inflation consider करना क्यों इतना important है। इसके अलावा हम इस money-eating monster को मात देने के लिए सबसे अच्छे investment पर भी discussion करेंगे। सिर्फ यही नहीं, हम आपके साथ एक handy calculator भी share करेंगे जो ये सारे calculations कर सकता है। तो आइए शुरू करते हैं। आइए एक बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। आजकल एक बीटेक कोर्स करने पर लगभग 10 लाख रुपए लगते हैं। फॉर सिंप्लिसिटी हम मान लेते हैं कि आपके पास बिल्कुल वही अमाउंट है और आपने उन पैसे को 15 साल के लिए बैंक में फिक्स्ड डिपॉजिट में डाल दिया है। अब पिछले 10 साल में Bank FDs ने 6.5% तक का एवरेज इंटरेस्ट रेट दिया है और आप में से काफ़ी लोग ये जानते होंगे कि FDs पर अर्न्ड इंटरेस्ट पर टैक्स आपके स्लैब रेट के अकॉर्डिंग लगाया जाता है। तो ये मानते हुए कि आप 20% टैक्स ब्रैकेट में आते हैं, Bank FD पर आपका टैक्स इंटरेस्ट रेट घटकर 5.2% पर एनम हो जाएगा। तो 5.2% इंटरेस्ट रेट को ध्यान में रखते हुए आपका 10 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट 15 साल में बढ़कर 21.4 लाख रुपीस हो जाएगी। लेकिन उसी बीटेक कोर्स की फीस बढ़कर लगभग 42 लाख रुपीस हो जाएगी, क्योंकि हमारे देश में एजुकेशन कॉस्ट हर साल लगभग 10% के रेट से बढ़ रहा है। तो ये एग्जाम्पल हमें क्या समझाता है? आज आपके पास चाहे अपने प्रोस्पेक्टिव गोल्स के लिए सफिशिएंट सेविंग्स है, लेकिन अगर आपने इन सेविंग्स पर इन्फ्लेशन रेट से कम रिटर्न मिल रहा है तो आपके फ्यूचर गोल्स कॉम्प्रोमाइज़ हो सकते हैं। और अपना पैसा ग्रो करने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है और वो है इन्वेस्ट करना। अब ये हमें अगले सवाल पर लाता है, इन्फ्लेशन को आउट परफॉर्म करने के लिए कहाँ इन्वेस्ट करें?
हम उसी बीटेक कोर्स का एग्जाम्पल लेते हैं। तो आपका इन्फ्लेशन एडजस्टेड टारगेट अमाउंट है 42 लाख रुपीस। इस पैसे को जोड़ने के लिए आपके पास डिफरेंट इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस हैं। तो आइए सबसे अच्छा ऑप्शन देखते हैं। हम यहाँ देखेंगे कि 15 साल के बाद बीटेक के एक्सपेंसेस मीट करने के लिए आपको हर महीने कितना इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है। अपनी स्क्रीन पर बने टेबल पर एक नज़र डालें। यहाँ आप देख सकते हैं कि 42 लाख रुपीस जोड़ने के लिए आपको अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट्स में पर मंथ कितना इन्वेस्ट करना होगा। आप स्क्रीन पर रेट ऑफ रिटर्न भी देख सकते हैं। इसलिए अगर आप किसी Bank FD को ऑप्ट करते हैं तो आपको लगभग 15,000 रुपीज़ इन्वेस्ट करने की ज़रूरत होगी। अगर आप पब्लिक प्रोविडेंट फंड चुनते हैं तो आपको हर महीने लगभग 13,000 रुपीज़ इन्वेस्ट करने होंगे। और अगर आप equities ऑप्ट करते हैं तो आपको 15 इयर्स में 42 लाख रुपीस तक पहुंचने के लिए हर महीने लगभग 8,400 रुपये इन्वेस्ट करने होंगे। हालांकि आप इनमें से किसी भी ऑप्शन में इन्वेस्ट करके टारगेट कॉर्पस तक पहुंच सकते हैं, लेकिन नंबर्स से ये क्लियर है कि इन्फ्लेशन को आउट परफॉर्म करने और कम से कम अमाउंट इन्वेस्ट करके अपने टारगेट कॉर्पस तक पहुंचने के लिए equities में इन्वेस्ट करना सबसे कन्वीनियंट मेथड है। इसलिए कभी भी बिना सोचे समझे इन्वेस्ट ना करें, बल्कि उस एसेट क्लास को चुने जो लॉन्ग टर्म में inflation-beating return दे सके। और इसमें कोई डाउट नहीं है कि म्यूचुअल फंड्स के जरिए equities में इन्वेस्ट करके आप अपना ऑब्जेक्टिव मीट कर पाएंगे। और अगर आप बड़ा अमाउंट स्पेयर नहीं कर सकते तो आप easily systematic investment plan SIPs के जरिए धीरे-धीरे इन्वेस्ट करना शुरू कर सकते हैं। इसे समराइज करने के लिए अपना इन्वेस्टमेंट गोल आइडेंटिफाई करें, उसकी प्रेजेंट वैल्यू पता करें, उसमें इन्फ्लेशन ऐड करें ताकि आपके पास एक क्लियर गोल अमाउंट हो। इस अमाउंट को इन्फ्लेशन एडजस्टेड टारगेट अमाउंट कहा जाता है। टारगेट अमाउंट के according required monthly SIP amount calculate करें और कैलकुलेशंस के बारे में चिंता ना करें। आप इसके लिए ET Money SIP calculator का यूज़ कर सकते हैं। इस कैलकुलेटर में आप इन्फ्लेशन भी फैक्टर इन कर सकते हैं। तो रिक्वायर्ड मंथली SIP अमाउंट की क्लैरिटी मिलते ही आपको consistently performing equity funds choose करने होंगे जो आपको टारगेट कॉर्पस अचीव करने में हेल्प करें। और उसके लिए हमने पहले ही 5 best funds for SIP का एक सेपरेट वीडियो बना दिया है, आप उसे रेफर कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। या अगर आपके माइंड में कोई और फंड है तो आप ET Money ऐप पर जाकर उस फंड का रिपोर्ट कार्ड देख सकते हैं। इनफैक्ट आप बिना कोई कमीशन दिए उन फंड्स के Direct Plans में ET Money ऐप के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं। और इसी के साथ हम इस वीडियो के एंड में आते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब बटन को ज़रूर हिट करें और इस वीडियो को दूसरों के साथ भी ज़रूर शेयर करें।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.